सेलो फ्रेंट्स मेरे इस यूट्यूब चैनल पोटेंशल दी को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को भी प्रेस करें जिससे की मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिविकेशन आपको टाइम पर मिलते रहें तो फ्रेंट्स जैसे के आप लोग ना थमनेल देखी लिया है तो आज हम यहाँ पर डेल स्क्वाइर वन अपोन आर की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे क्योंकि ये वैल्यू हमारे लिए मैथमेटिकल फिजिक्स और एम्टी के लिए बहुत ज़्यादा जलूरी है बहुत ज्यादा यूसफूल है बहुत ज्यादा इंपोड़ाइन वैल्यू है तो आईए अब इसको यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं तो शुरुवात करते हैं तो friends सबसे पहले हम जानते हैं कि यह हमारा डेल स्क्वाइर बन अपॉन आर है क्या तो friends यहाँ पर हम अलग-अलग करके लिखते हैं तो जैसे कि आपको पता है डेल हमारे पास एक operator होता है तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं इसको we know that तो friends हम लोग जानते हैं कि जो हमारे पास value होती है डेल की यह हमारे पास होता है x cap डेल अपॉन डेल x प्लस फिर होता है हमारे पास y cap डेल अपॉन डेल y और प्लस फिर होता है हमारे पास z cap डेल अपॉन डेल z तो friends यह हमारे पास डेल operator होता है और उसकी यह value होती है x cap del upon del x plus y cap del upon del y plus z cap del upon del z यह हमारे पास एक differential operator होता है यह सब आप लोगों को पता है अब friends आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास del square हो रहा है तो अब हम क्या करेंगे अब friends हम simply क्या करते हैं इसका हम यहाँ पर divergence ले रहेंगे तो अगर हम यहाँ पर इसका dot product लेता है तो dot product में आपको क्या मिलेगा तो हम यहाँ पर इसका निकाल लेंगे dot product तो friends जब आप इसका dot product करोगे हम यहाँ पर लिखते हैं del dot del और friends इसको हम यहाँ पर लिख लेता है del operator, del square operator तो friends यहो जायगा हमारे पास x cap dell upon dell x फ्रेंज यह जायगा y cap dell upon dell y और plus यहाद़ जायगा मारेपास z cap dell upon dell x इसी तरहीं ते friends हम यहाँ पर लगाेंगे dot product और फिर हमारे पास होगा x cap dell upon dell x फ्लस y cap dell upon dell y और प्लास फिर होगा हमारे पास Z cap डल अपॉन डल जट अब फ्रेंच आम इसका यहाँ पर डॉल प्रोड़क लेंगे तो आपको पता है X.X हमारा 1 होता है मैं आपे लिख देता हूँ फिर भी तो आप सब लोग जानते हैं कि X.X का 1 होगा और X.Y का डॉल प्रोड़क जीड होगा तो यह आमको पता है तो फ्रेंच अगर हम इसकी इससे मल्टिप्लाई करेंगे इसकी इससे दोल प्रोड़क लेंगे तो हमारे पास आजए हाएगा डल स्कॉएर अपॉन डल X स्कॉएर इसी तरीके दे फ्रेंट्स हमारे पास आ जाएगा del square upon del y square similar लिकर के हमारे पास आ जाएगा del square upon del z square तो फ्रेंट्स यह हमारे पास आ गगई है del square की value तो यहां से हमने del square की value calculate कर लिए बहुत simple है तो यह हमारे पास laplacian operator भी चलाता है तो हम इसको यहां पर क्या बोलते है del square अब फ्रेंट्स यहां पर हमको क्या चाहिए del square one upon r की value चाहिए तो अब हम क्या करते हैं अब हम यहां पर जो हमारे पास r है हम इस r को क्या लिख लेते हैं यह हमारे पास एक position vector है तो friends इसको मैं ऐसे करके लिख सकता हूँ तो r vector is equal to यह हमारे पास हो जाएगा x और हम यहाँ पे इसको लिख लेंगे x cap फिर हो जाएगा हमारे पास y इसको हम लिख लेंगे y cap और फिर हमारे पास हो जाएगा z और इसको हम लिख लेंगे यहाँ पे z cap अब friends हम क्या ले लेते हैं इसका magnitude तो जब हम इसका magnitude लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा तो friends यह हमारे पास हो जाएगा under root और आपको पता है x square plus y square और plus z square तो यह हमारे पास क्या आ गया इसका magnitude आ गया अब friends हमको question में दिया हुआ क्या है तो हमको question में दिया हुआ है डेल स्क्वायर और यह हमारे पास है one upon r तो friends यह हमको question में दिया हुआ है अब यहां पे जो यह r है यह याँ हमारा vector नहीं है देखिए यहां पर मैंने vector नहीं लगाया हुआ और मैंने cable यहां पर टो इसका मतलब क्या है कि ये हमारे पास magnitude है तो आप कोस्टाईंस में देख भी सकते हैं कि यहाँ पर मैंने वेक्टर रख का यूज नहीं किया है यहाँ यहाँ यूजग ठेल्ख अध्यूजग कला कर प्लस है यहाँ परdertcsण पर हम्यार 902-202-257 जार इस तरीके से यहाँ पर लिख देता हूं, अब मैंने यहाँ पर इसको लिखा, अब फ्रेंस यहाँ ने करके लिखा, अब हमको पता है कि हमारे पास डेल स्कॉयर की वैलू क्या होती है, तो फ्रेंस अब हम यहाँ पर डेल स्कॉयर की वैलू लगा देंगे, तो आपको पता है 1 upon R की value लगाएंगे तो 1 upon R की value हो जाएगी अंडर root यह हमारे पास X square प्लस Y square और प्लस Z square तो friends यह हमारे पास आ गया तो अब हम क्या करते हैं इसकी अलग-अलग multiply कर लेते हैं तो friends मैं next page में इसको करता हूँ तो हम क्या करेंगे अब जो हमारे पास value आएगी इसको मैं यहां से लिखता हूँ तो friends आप देख सकते हैं पहले हमारे पास यह हमारे पास यह हो जाएगा यह हो जाएगा X square प्लस Y square और प्लस Z square तो इस तरीके से मैं लिखा प्लस friends यह हो जाएगा अब फ्रेंड हम क्या करेंगे इन सब को मिया पर differentiate करेंगे तो friends पहले मैं इसको differentiate कर लेता हूँ इसको बोल लेते हैं फर्स differentiation इसको बोलते हैं second differentiation और इसको बोलते हैं third differentiation तो friends पहले मैं इस वाले का differentiation कर लेता हूँ इस वाले का इतने का मतलब X के respect में इसको differentiate करते हैं तो friends मैं आप इसको को ऐसे कर लिख लेता हूं , यह हुजाएगा हमारे पास, डियल अपन डैल x सक्वायर और यह हमारे पास है 1 अपन अंडरूट XSQIYSQIYSQIYSQIYSQIYYSQIYSQIYSQIYSQIYSQIYSQIYSQIYSQIIKH662 अब ndर हम क्या करते है, इसका इपर स्व shar करेंगके और फिर यहां पर देख सकते हैं, दो बार differentiation हो रहा है, तो पहला हम एक बार differentiation करेंगे, तो जब मैं इसका एक बार differentiation करूंगा, तो यह मेरे पास आजाएगा, 1 minus का 1 upon 2 यह हो जाएगा आपका x square plus y square plus z square की power minus का 3 by 2 है ना और फिर इसका x के रस्पेक्टम दोवारा करेंगे तो हमारे पास आजाएगा 2x तो इस तरीके से यह हमारे पास आजाएगा अब आप फिर देख सकते हैं इस 2 से मेरा यहाला 2 cancel हो गया तो हमारे पास क्या बचा यहां से मेरे पास minus का sign बाहर आजाएगा डल upon डल x और bracket में हमारे पास क्या बचा एक मेरे पास x है यह मेरे पास है और फिर मेरे पास है यहां पर x square plus y square plus z square की power minus 3 by 2 तो फ्रेंग यह हमारे पास आया अब हम क्या करते हैं इसको हम दोवारा से differentiate करते हैं तो फ्रेंग थोड़ा बड़ा differentiation होगा तो इसलिए मैं इसको अलग से लिख लेता हूँ हम यहां से start करते हैं is equal to अब फ्रेंग हम इसका differentiation कर रहे हैं फिर से again तो यहां पर देख सकते हैं हमारे पास दो हैं, एक हमारे पास x है और एक मेरे पास x square plus y square plus z square की power minus का 3 by 2 है, तो friends पहले हम क्या करते हैं, यह minus का sign तो बाहरी रहने वाला है, यह वाला minus का sign, अब friends bracket लगा लेंगे तो पहले हम इस वाले term को ऐसे लिखने देते हैं, यह हमारे पास हो जाएगा x square plus y square plus z square की power minus का 3 by 2 अब फ्रेंट हम x का करेंगे तो x का कितना हो जाएगा 1 अब हमारे पास यह हो गया अब प्लस अब हम x को ऐसी देने देते हैं अब हम इसका differentiation करते हैं तो फ्रेंट जब इसका differentiation करेंगे तो minus का 3 by 2 हमारा पास या जाएगा इसका करेंगे कितना आएगा x square plus y square plus z square की power minus का 5 by 2 हो जाएगा और फ्रेंट यहां से हमारे पास कितना आजाएगा 2 x और यह हो जाएगा bracket close अब देखिए फ्रेंट इस 2 से आपका यह वाला 2 फिर से cancel हो गया तो आपने इस 2 को still 2 cancel कर दिया तो फ्रेंट हमारे पास क्या बचा तो यहां से देखिए मैं इसको फिर से लिख देता हूँ कि हमारे पास क्या-क्या बचा है तो फ्रेंट यहां पर हम लगाएंगे is equal to minus का sign और हमारे पास अंदर क्या-क्या बचा तो हमारे पास बचा x square plus y square plus z square की power में यहाँ पर minus का sign लगा दिया और यह हो जाएगा हमारे पास 3 और friends इसको लिखेंगे x square और यह हो जाएगा हमारे पास x square plus y square plus z square की power minus का 5 by 2 तो इस तरीके से अब friends आप यहाँ पर क्या देख सकते हैं कि यह मेरे पास x है यह मेरे पास एक और x है यह मेरे पास 3 है तो इस तरीके से हमारे पास 3 x square हुआ तो यहाँ पर हमने क्या करा इसको 3 x square कर दिया तो यह हमारे पास चीज़े निकल के आ गई है तो friends यह जो मेरे पास value है यह value किसकी निकल के आई है तो आप देख सकते हैं यह जो हमारे पास value है यह हमारे पास है del square upon del x square की अब देखिए अब हम इसको थोड़ा सो simplify करेंगे तो friends यहां से आप क्या कर सकते हैं minus का यह sign आप यहां से बाहर ले सकते हैं तो अब friends यहां से आप देखेंगे तो यहां से मेरे पास क्या क्या तो यह तो minus का sign पहली से बाहर है अब friends हम क्या करते हैं x square plus y square plus z square और इसको हम यहां से common ले लेंगे minus का 3 by 2 तो friends जो हो जाएगा 1 minus का 3x square यहां हो जाएगा और यहां से हम लिख लेंगे x square plus y square plus z square और friends इसकी power हो जाएगा minus का 1 तो यहां हमने यहां पर इस तरीके से common ले लिया तो friends यह value मेरे पास किसकी आ गई है तो आप देख सकते हैं यह मेरे पास आ चुका है del upon del x square और इसकी value है 1 upon under root x square plus y square plus z square तो friends जो मैंने इसको differentiate करा तो मेरे पास यह value निकल के आई minus का x square plus y square plus z square की power minus का 3 by 2 और bracket 1 minus का 3x square यह हमारे पास x square plus y square plus z square की power minus का 1 तो friends देखिए इस तरीके से यह हमारे पास value निकल का ही है तो आपने यहां पर चीज़ को notice करियोगी कि friends जब मैं x के respect में कर रहा हूं यहां पर तो यहां पर मेरे पास क्या रहा है 3x square आ रहा है तो अगर मैं friends यहां पर अगर इसको हम y के respect में करेंगे तो हम यहां पर लेक लेते हैं 3 upon तो यह हमारे पास अगर friends मैं इसको y के respect में करता हूं तो आप देखिए अब अगर मैं इसको y के respect में करता हूं तो हमारे पास क्या आएगा minus का यह तो मेरे पास ऐसी आ जाएगा x square प्लस y square प्लस z square माइनस का 3 by 2 और friends यह मेरे पास है 1 minus का यह हो जाएगा 3y square यह हो जाएगा x square प्लस y square प्लस z square और इसकी power minus का 1 इसी तरीके से friends अगर मैं same इसी चीज़ को हम यहाँ पर differentiate करते हैं किसका z के respect में तो friends आप देख सकते हैं यह हमारे पास जाओं इसको z के respect में करेंगे तो friends हमारे पास क्या आ जाएगा तो यह आ जाएगा हमारे पास इस तरीके से is equal to minus का x square प्लस y square प्लस z square की power minus का 3 by 2 यह हो जाएगा 1 minus का 3z square यहाँ पर z आ जाएगा और x square plus y square प्लस z square की power minus का 1 अब friends हम क्या करेंगे इन सबकों यहाँ पर add कर देंगे जब मैं इन सबकों यहाँ पर add करूंगा तो आप देख सकते हैं हमारे पास क्या चीजे हो रही है तो इन सबको add करो तो friends आप देखेंगे तो यह तो हमारा सब में common आ रहा है यह हमारा common है, यह मेरा common है, यह मेरा common है, तो इन सबकों मैं common निकाल सकता हूँ, तो friends, यहाँ पर हम क्या करते हैं, इन सबकों में यहाँ पर common निकाल लेते हैं, तो यह आजाएगा minus का, यहाँ से यह हमारे पास x square है, plus y square है, plus z square है, और इसकी power minus का 3 by 2 है, तो friends, यह तो हमारा already वर भी common आ रहा है ना और आप यहाँ पर देखेंगे, तो यह इसको आड़ करेंगे, तो यह 1 है, यह 1 है, और यह 1 है, तो friends, 1, 1, 1 करके कितना हो जाएगा? तो यहाँ से यह तो मेरे पास कितना आगया 3, अब माइनस कर साइन, अब आप देखेंगे यहाँ पर, तो friends यह मेरे पास कितना है 3x square तो यहाँ पर मैं इसको लिख लेता हूँ तो friends यह मेरे पास हो जाएगा 3x square यह मेरे पास है x square plus y square plus z square और इसकी power है minus 1 फिर आजाएगा minus फिर friends मेरे पास किया है 3y square तो यह मेरे पास होगा x square plus y square plus z square की power minus 1 फिर friends मेरे पास हैं यहाँ पर माइनस फिर मेरे पास कितना है 3z² और इसकी पावर है x² प्लस y² प्लस z² की पावर माइनस का 1 अब आप देखिए यह is equal to था तो friends is equal to अब हम यहाँ क्या करेंगे यह तो मेरा ऐसी का ऐसी आता रहेगा क्योंकि यह तो common है तो यह तो हमारा friends common आ चुका है इसको मैं ऐसी लिखते रहेंगे last तक तो यह हमारे पास है अब यह है 3- का अब देखिए friends यह मेरा common आ रहा है इसमें से सब में से यह हमारा common आ रहा है तो हमने यहाँ से common ले लिया तो यह तो मेरा 3 पहली से ही है और यहां से यह common आ गया x square plus y square plus z square की power minus 1 फ्रेंट्स यह मेरा common आ गया है अब क्या बचा अंदर आपके पास x square बचा आपके पास यहां से y square बचा आपके पास और यहां से z square बचा आपके पास तो प्लस ये मेरे पास है y square और ये मेरे पास है z square तो friends अब आप देख सकते हैं ये हमारा minus का वन है और ये मेरा पास plus का वन है तो ये आपस में power से power इसकी cancel हो जाएगी तो क्या बच्चा? minus का x square plus y square plus z square की power minus का 3 by 2 और friends ये मेरे पास है 3 minus का 3 है ना? और ये हमारा आपस में cancel हो जाएगा तो friends कितना आगिया? minus का x square ये हमारे पास है minus का x square plus का y square plus का z square 3 by 2 और into 0 तो friends हमारे पास जो net value आई वो हमारे पास कितनी आई? 0 तो इसका मतलब क्या हुआ friends कि जब मैंने इन सबकों यहाँ पर add गरा तो हमारे पास जो net value निकल के आई means del square 1 upon r तो friends इसकी value कितनी आती है? 0 तो friends यही था हमारे पास इस question का answer I think आपको यह question समझ में आ गया होगा तो friends इस चीज़ का बहुत ज्यादा use होता है हमारे उसमें electro-magnetic theory में और आपका mathematical physics में तो इस value को आप डिरेकल याद कर लीजे del square 1 upon r की value 0 होती है मैंने यहाँ पर इसको proved कर दिया है तो यह हमारे पास है एक तरीके से और friends अब हम अपनी next वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आपके पास एक बहुत अच्छा question और भी है कि friends इसकी तो हमारी value 0 होती है del square और यह हमारे पास है 1 upon r is equal to 0 यह value तो हमारे पास 0 होती है लेकिन friend आपकी जो EMT होती है EMT में अगर आप इसका volume इंट्रिगर लेते हो del square 1 upon r और dv यह हम इसको dv लिखते हैं यह हम इसको d tau लिखते हैं तो आप चाहिए तो इसको d tau लिख सकते हो आप चाहिए तो इसको dv लिख सकते हो तो friends हमको यह बताना है कि अगर हम इसका volume integral लेते हैं del square 1 upon r dv का तो friends आपको यह बताना है इसकी value क्या होगी और मैं इसको आपको अपनी next वीडियो में explain करूंगा कि del square 1 upon r का integral ज्यानिकर volume integral क्या होता है क्या यह zero होता है या कुछ और होता है और अगर आपको इसका answer पता है तो आप मेरे को comment box में बताईए कि इसका answer क्या होता है del square 1 upon r integral dv का तो आप मेरे को बताईए और तब तक मेरे इस question का answer का wait कीजिये मैं नेक्स वीडियो में आपको इस कांसर जरूर दूँगा तो फ्रेंड ये था आज का हमारा कॉस्टिन कि आज हमने देखा डेल स्कॉयर बन अपोन आर की वैल्यू क्या होती है अगर फ्रेंड आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे हो अगर आपको मेरे चैनल से इन्फोर्मेशन मिलती हो अच्छी तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कीजिए इस पर कमेंट कीजिए लाइक कीजिए और इसको आगे सेयर कीजिए तो फ्रेंड मिलता है अपनी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू केप लर्निंग बाई बाई